बने में कौन सा ये ये अमारी बनाईवी नसल है हाँ नाम इसका लोंडल वाली नसल बकरा है दोस्तों मतलब यह बच्चे देखो क्या उमर के है अब मुन्ना भाई बोलते कि इंशाललह यह अगले साल तक 4041 इंशाललह लगा देंगे अजीद मजीद वो भी बड़ा उचा विट्णे आप आफ यह अब दोस्तों माशाललह आज ना मैं आप लोगो बहुत ही शान्दार शेंदार रहे दिखाने वाला हूं और प्रामिस करता हूं दोस्तों इस वीडियो देखने के बाद आपको लोगों को आपने दिल खुश कर दिया और कमेंट करके बताना भी दिल खुश हुआ कि नहीं हुआ ज़स जहलक मेरे पहले ऐसे गुमाता हूं जो शांदर बगरा दिखाने वाला वह आपको बात में दिखा हुआ माशालला यह हलका साथ देख लो बस पिच्छर इस्टार्ट होने से पहल में जानना चाहेंगे तो एक थोड़ा सा आपका इंट्रोड़क्शन दे दो कि मतलब आपका नाम क्या है और आप कितने सालों जो शौक कर रहे हैं तो वह सारी चीज़ अगर बता देंगे तो बहुत महरबानी होगी बाई मुन्ना भाई मया चाहें और मुन्ना ब्हाई जो इस्ताइल हें बहुत को अलग ये हलका सा न भाई ये बकरे का जो न खाली चेरा दिखा आप पेले अब सोचो कितना शांदार बकरा आने वाला है अच्छा मुन्ना भाई अभी क्या दिखाने वाले हो ये बकरा में अगें चेरा दिखाता थोड़ा लोगों को तलसाना भी चाहिए कि भाई ये बकरा ऐसा है ना मैंने देखते ही बोला कि यार बंदे पांच बकरे लेने से अच्छा ना ये एक बकरा ले ऐसा और शौक और कुर्वानी करें तो माशालला दोस्तों अब हम सिलो सिलो बकरे के ना पूरा आपको दिखाते हैं जो गाली करते हो देखरें कजब इचीजें माशालला बद नजीरी से बचा ये थोड़ा समुना भाई से जानेंगे थोड़ी सी डिटेब अगरा इसकी बता दो के माशाला और नसल बगेरा क्या है पिपाड का नए सोज़त में मेरे गाल से एक्स्ट्रीम कॉलिटी है माशाला ऐसा लुक आया ना सोज़त और हंसा में जो कुबसूरती आती ना वैसा मिल रहा है माशाला बख रहें और इसकी हाइट बगेरा क्या होगी मुना बई तो इसके लगए तो फॉर्टीटू हाइट हो गे ना माशालला थोड़ा सा मुन्ना भाई अच्छा मुन्ना भाई में चीज़ और जाए कितने सालों से इतने मेनों से बखर आपने पाले यह बाला हाँ यह भी मैने लिया जो चे मेना हो गया और माशाला दाथ कितने मुन्ना में चे कर रके आ half a ला माशालला a जोस्तों और मुन्हा बाई च्छे दात कर रके 42 है तो मेरे खाल चेए यह तो दो इंच और हाइड लेना ही चाहिए हैना माशालला दोस्तों इस बक्रे गॉन प्र थोड़ा स चलता फिरता दिखाते और इसकी सिंह उन्हार देको मतलब अलग ही लेवल का है माशालला दोस्तों बकरे को ना थोड़ चलता है फिर तो दिखा दे माशालला है भाई बहुत शांदार मतलब बोलते ना कुर्बानी के लिए परफेक्ट चीजे दोस्ते वैसा बकरा है थोड़ा आप हम लोग मुन्ना भाई से जानेंगे कुछ और सवालात करेंगे माशालला दोस्तों यह बकरा बाद में कवर करेंगे इसके लिए थोड़ा से इंतिजार करो वह बकरा फोर सेल है या शौक के लिए अब दिखा रहे हो भी देवी देगे तो दोस्तों एक चीज बताओ बहुत ही नायाब चीज है तो जो भी जेन्विन हमारी कॉंटेक्ट करें ताके कैसा होता है बहुत शौक से लोग पालते इतनी नायब चीजे बच्चे ही नहीं मिलते दोस्तों तो इतना बड़ा बगरा कर आपको दे रहे तो कुछ अलगी खूबी रखके दे रहे हैं ठीक है माशाला यह बगरा भी कवर करेंगे अगेन मै असरार भाई यह है मुन्ना भाई की नंबर है 95-87-78-64-3333 मुन्ना भाई से एक सवाल करूं अगर वो जवाब दे दे मुन्ना भाई मैंने आपको देखा हूं माशाला आप देवनार में बहुत बड़े-बड़े बखरे लाते दे एक चीज़ बुदना चाहूँगा और तो इतने बड़े-बड़े बखरे जो तयार कर दो कितना तक्रीबन टाइम जाता होगा जैसे अगर मैंने चे मैने का बच्चा लिया मैं बच्चा लिया कम से कम बढ़िया बच्चा पाला हो 25-45-48 तक का पोच्चा है चीक हाइट में और वजन में माशाला नहीं मैंने गूजनी में माशाला और भाई देखो मुन्ना भाई ना सब जानते माशाला देखो यह बखरा भी हम लोग कवर करेंगे और कुछ वहां बैठे वो भी कवर करेंगे तो पहले इसकी रिटेल मागिन दिखा दोस्तों नजरीने अट्रे अल्ला बदनाज इस बखरी की डिटेल आप थोड़ी से बताएंगे यह 120 क्लो है माशाला होगा 120 से 30 क्लो ही माशाला और और हाट दात का हो चुका है और इसके पंच भी लगा दिया पंच लगे अच्छा वो तो खसी बखरा है ना यह भी पंच हो चुका है माशाला कुछ यह हाइट तो और इसके पाउ बगेर तो आपको चला की दिखाऊ हुआ मुना पर इसकी हाइट कितनी होगी तकरीवन है पी पूर को बखरा देंओ संतरों प्रसक्राइब कान दिखर दो नों गहरम के लिए दॉस्टें प्लाफ इट कता गोडवा थो जोकियो दोड़ना थो माशाला ऊट बहु भाए झोद्ट limits या या पाड़े के कैसे पार होते माशा आशाला है गो आ यह माश्यालला दोस्तों मुन्ना भाइब फॉरसेल था तो मैंने नम्म पहले ले लिए तो जो भी लेना चाहता है उन्हें बाइसे पार कॉंटेक कर सकता है माश्यालला दोस्तों तीज ओ helemaal ज्या